Welcome to all Naveen YouTube channel. ये जो स्क्रीन पर आप देख रहे हो, ये न्यूज़ तो आप सबको मिल गई होगी क्योंकि सुबह से ये न्यूज़ छाई हुई है यूट्यूब पर, फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर। तो इन्होंने कहा है कि कॉलेज में जितने भी फाइनल सेमेस्टर के एग्ज़ाम हैं वो तो जुलाई में होंगे और जितने भी बाकी सेमेस्टर हैं के जो छात्र हैं उनको एवरेज बेस पर पास कर दिया जाएगा, ये अनाउंसमेंट कर दी गई है। तो सबको पता है और जितने भी हरियाणा में यूनिवर्सिटी हैं सभी पर ये लागू होगी। कोई भी यूनिवर्सिटी हो, M D U, C R S U, C B L U, C D L U, I G U, K U, कितने भी जितनी भी यूनिवर्सिटी हैं सब पर ये लागू होगी, ठीक है। तो अब बात ये आती है कि बीएड वालों के लिए क्या होगा। बहुत सारे मुझे कमेंट मिल रहे हैं, मेरा कोई इरादा था नहीं इस पर वीडियो बनाने का, लेकिन आपके कमेंट देखकर मुझे ये वीडियो बनानी पड़ी। तो भाई जितने भी बीएड वाले स्टूडेंट्स हैं एक बार ध्यान से सुन लो कि फ़र्स्ट ईयर और सेकंड ईयर दोनों के एग्ज़ाम होंगे। एमडीयू से हो, सी सी आर एस यू से हो, के यू से हो, I G U, C B L U, C D L U, किसी भी यूनिवर्सिटी से आप बीएड कर रहे हो तो सभी के बीएड के एग्ज़ाम तो होंगे, ये पक्का है। सी आर एस यू ने तो कंफर्म कर दिया है कि अगस्त में हम एग्ज़ाम लेंगे, बाकी यूनिवर्सिटी के भी एग्ज़ाम अगस्त में होने के चांसेस हैं, ठीक है। तो जो भी आपके सवाल थे कि बीएड फ़र्स्ट ईयर को प्रमोट किया जाएगा छात्रों को या फिर नहीं, तो बीएड फ़र्स्ट ईयर के छात्रों को बिल्कुल भी प्रमोट नहीं किया जाएगा, उनको पास नहीं किया जाएगा, बल्कि उनके एग्ज़ाम होंगे, ये आप लिख कर ले लो, ये कंफर्म है, ठीक है। तो अपनी तैयारी कर लो, ये मानकर मत चलो कि हमें भी प्रमोट किया जाएगा यूजी पीजी के स्टूडेंट्स की तरह। तो आपके एग्ज़ाम होंगे, ये एग्ज़ाम क्यों होंगे बीएड फ़र्स्ट ईयर के, वो मैं बता देती हूँ। आपका कोर्स है प्रोफेशनल कोर्स, ये है सिर्फ डिग्री, ठीक है। तो इनमें फ़र्क है। यूजी पीजी के स्टूडेंट्स को ये पास कर सकते हैं, प्रमोट कर सकते हैं, अगली क्लास में ये भेज सकते हैं, लेकिन जो आपका बीएड का जो कोर्स है वो प्रोफेशनल कोर्स है, आप टीचर बनने जा रहे हो और आपके सब्जेक्ट के एग्ज़ाम होते हैं फ़र्स्ट ईयर में, इसीलिए आपको प्रमोट नहीं किया जाएगा। आपके एग्ज़ाम होंगे, लेट हो सकते हैं, लेकिन फ़र्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर दोनों के एग्ज़ाम होंगे, ये कंफर्म है, ये क्लियर है, ठीक है। तो फ़र्स्ट ईयर वाले ये मानकर मत चलना और अपनी तैयारी छोड़ना मत कि हमें प्रमोट कर दिया जाएगा, जैसे कि ये न्यूज़ आपको मिल रही है, ठीक है। तो ये तो हो गई एक बात कि आप फ़र्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर दोनों के एग्ज़ाम होंगे। अब दूसरी बात करते हैं कि जो पैटर्न आया हुआ है उस पर क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा आपके एग्ज़ाम पर। जो नाइन क्वेश्चंस दिए गए हैं, यानी फाइव क्वेश्चन आपको करने हैं, तो वो सभी यूनिवर्सिटी के लिए हैं, यूजीसी ने ये क्लियर किया हुआ है, ठीक है। एम डी यू और सी आर एस यू तो बिल्कुल क्लियर कर चुकी हैं, और C D L U, K U, I G U, इनकी भी नोटिफिकेशन आ चुकी है, सी बी एल यू की भी, तो सभी यूनिवर्सिटी के लिए लागू है। नाइन में से यानी फाइव क्वेश्चन आपको करने हैं। दूसरी बात ये है कि जो फोर्टी मार्क्स वाले आपके एग्ज़ाम होते हैं, क्या उनके लिए भी ये लागू होगा? तो चांस हैं कि जो फोर्टी मार्क्स वाले एग्ज़ाम होंगे आपके, वो भी आपके इसी तरह से ऑप्शनल होंगे। मतलब कोई भी क्वेश्चंस आप कर सकते हो, एनी थ्री क्वेश्चंस, जो फाइव क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं फोर्टी मार्क्स वाले थ्योरी के एग्ज़ाम में, तो उनके लिए भी हैं। और पैटर्न आपका सेम रहेगा, बस आपको छूट दे दी गई है कि आप कोई भी नाइन क्वेश्चंस में से फाइव क्वेश्चन कर सकते हो और फाइव क्वेश्चंस में से यानी थ्री क्वेश्चंस आप कर सकते हो, जो आपका फोर्टी मार्क्स का एग्ज़ाम होता है। ठीक है, ये क्लियर हो गया आपका। अब एक और बात है कि जो मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए हुए हैं एमडीयू के, सीआरएसयू के, क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वही रहेंगे, क्या वो चेंज हो जाएंगे? तो जो मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए हैं वो चेंज नहीं होंगे, क्योंकि जो आपका पैटर्न आएगा, जो आपका सिलेबस से आपके एग्ज़ाम बनने वाले हैं, वो क्वेश्चंस तो वही उठाएंगे और वही इम्पोर्टेंट हैं। यूनिट वाइज आपके वही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और वही आपको एग्ज़ाम में देखने को मिलेंगे। बस आपको छूट दे दी गई है कि आपके नाइन क्वेश्चंस आते हैं एग्ज़ाम में और नाइन क्वेश्चंस में से यानी फाइव क्वेश्चंस आप कर सकते हो। बहुत अच्छा मौका आपके लिए ये करने का। नहीं तो ये होता था कि यूनिट में दो क्वेश्चंस गिवन होते थे, फर्स्ट क्वेश्चन कंपलसरी होता था और आपको यूनिट वाइज कोई भी एक क्वेश्चंस करना होता था। लेकिन अब आपको छूट मिली हुई है कि यूनिट में से आप दो क्वेश्चंस कर सकते हो, कोई भी पांच क्वेश्चन आप कर सकते हो जो भी आपको अच्छे से आते हो। ठीक है, ये बहुत अच्छा मौका है आपकी परसेंटेज इंक्रीज़ करने का, अपनी जो मेहनत है वो दिखाने का कि आप कितनी मेहनत कर रहे हो लॉकडाउन के अंदर। ठीक है, तो अपनी मेहनत करो और अपने एग्ज़ाम की तैयारी रखो, आपके एग्ज़ाम भी होंगे। और जो पैटर्न चेंज हुआ है वो रेगुलर स्टूडेंट के लिए है, रीअपियर स्टूडेंट के लिए ये पैटर्न नहीं कहा कहा जा सकता, क्योंकि सीआरएसयू ने क्लियर किया था कि ये जो पैटर्न है ये है सिर्फ रेगुलर स्टूडेंट के लिए। एमडीयू की तरफ से ऐसा कोई नोटिफिकेशन आया नहीं है कि एमडीयू ने क्या किया है, रेगुलर के लिए है या फिर रीअपियर दोनों के लिए। ठीक है, एक और बात है इसमें, मुझे एक कमेंट और मिला है कि जो डिस्टेंस वाले बीएड स्टूडेंट्स हैं, जो डिस्टेंस से बीएड कर रहे हैं, क्या पैटर्न उनके लिए भी है? तो भाई देखो, बीएड कभी भी ना डिस्टेंस से नहीं होती, ठीक है। जो आपकी यूनिवर्सिटीज़ होती हैं वो कभी भी आपकी डिग्री जो डिस्टेंस के जो बीएड होती है वो नहीं कराती, वो रेगुलर ही बीएड कराती है। ठीक है, आप कर रहे हो डिस्टेंस से बीएड, वो अलग बात है, आप नहीं जा सकते, आप किसी जॉब में हो या फिर किसी अदर किसी भी रीज़न से आप बीएड रेगुलर नहीं कर रहे हो, घर पर बैठकर आप बीएड कर रहे हो, तो वो रेगुलर ही मानी जाएगी। आपकी जो डिग्री आएगी, आपकी जो मार्कशीट आएगी वो रेगुलर की ही आएगी, क्योंकि यूनिवर्सिटी ने ऐसा कोई भी रूल नहीं बनाया है बीएड वालों के लिए कि आपको घर बैठकर वो बीएड कराएंगे। ठीक है, तो अगर आप कहीं इंटरव्यू देने के लिए जाओगे तो तब भी मत बोलना कि हमने तो डिस्टेंस से की हुई है बीएड, तब भी आप यही बोलोगे कि हमने रेगुलर बीएड की हुई है, हम ट्रेनिंग पर भी गए हैं, हमने बच्चों को पढ़ाया भी है और हमने रेगुलर क्लासेस भी ली हैं। ठीक है, क्योंकि यूनिवर्सिटी कभी भी डिस्टेंस से बीएड नहीं कराती, ये प्रोफेशनल कोर्स है।
कोई भी यूजी पीजी वाला कोर्स नहीं है, जस्ट आपको डिग्री देना मोटिव नहीं है, बल्कि आपको एक टीचर बनाना मोटिव है यूनिवर्सिटी का कि एक अच्छे टीचर को हम लेकर आएँ बच्चों को पढ़ाने के लिए। और वो तभी होगा जब टीचर खुद ट्रेनिंग लेंगे। ट्रेंड टीचर चाहिए हैं, आपने पढ़ा भी है समावेशी शिक्षा में, और जितनी भी पॉलिसीज़ बनाई गई हैं सरकार के द्वारा उसमें ये कहा भी गया है कि हमें ट्रेंड और स्किल्ड टीचर चाहिए। और वो कब होंगे? जब बीएड में रेगुलर आप जाओगे, ट्रेनिंग आप लोगे, स्किल्ड आपको पता होंगी कौन कौन सी स्किल्ड होती हैं, कैसे बच्चों को पढ़ाया जाता है। इसलिए भाई बीएड रेगुलर होती है, डिस्टेंस से बीएड नहीं होती है, ठीक है। I hope आपके जितने भी क्वेश्चंस हैं वो क्लियर हो गए होंगे। तो अगर फिर भी कोई क्वेश्चंस आपका रहता है ऐसा बीएड से रिलेट करके, तो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। मेल आईडी मैंने आप, मैंने आपको दी हुई है, आप मुझे मेल कर सकते हो पर्सनल, अगर आपको कोई अदर किसी भी बात पर इशू है या फिर किसी भी बात को लेकर आप मुझे मेल कर सकते हो, लेकिन रिलेट होना चाहिए पढ़ाई से करके, ठीक है। तो ये था आपके लिए, और ये तो जस्ट यूजी पीजी वालों के लिए है, ठीक है, आपके लिए नहीं है, बीएड वालों के लिए नहीं है। अगर आप यूजी पीजी वाले स्टूडेंट्स और ये वीडियो देख रहे हो तो आपको प्रमोट किया गया है यूजी पीजी वाले के स्टूडेंट्स के लिए, लेकिन जो बीएड वाले हैं उनको अभी प्रमोट नहीं किया गया है, कोई भी नोटिफिकेशन नहीं है बीएड वालों के लिए, ठीक है। जैसे ही अगर इनके, इनसे रिलेट करके कोई नोटिफिकेशन जारी होती है, यूनिवर्सिटी कोई नोटिफिकेशन जारी करती है, तो आपको बता दिया जाएगा इस चैनल पर। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए, ठीक है। वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है, लेकिन जितने भी क्वेश्चंस थे आपके वो क्लियर करने ज़रूरी थे। फिर भी अगर आपकी कोई भी क्वेश्चंस है, कोई डाउट है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो कमेंट सेक्शन में, ठीक है। Thank you guys देखने के लिए, और भाई अपनी तैयारी रखो बीएड वालों, ठीक है, एग्ज़ाम ज़रूर होंगे आपके, ठीक है। Thank you.